नमस्कार आप देख रहे हैं टाइम्स नियूज और मैं हूँ आपके साथ चबी आए नजर डालते हैं कुछ खास खबरों पर इंदौर में भीशन आग से शराब दुकान खाक एमार 11 स्थित दुकान में आग लगने के बाद सुनाई दिये धमाके इंदौर बाइपास पर स्थित एक शराब दुकान में गुरुवार दोपहर भीशन आगजनी हो गई आग में लाखो रुपए की शराब जलकर खाक हो गई आग लगने के बाद कुछ धमाके भी सुनाई मिली थी. दस से ज्यादा टैंकर पानी डाल कर आग पर काबू किया गया इस घटना में किसी तरह की जन्हानी नहीं हुई आग लगने के कारण सडक पर एक तरफ का ट्रैफिक कुछ देर के लिए बंद किया गया था. करीब एक घंटे की मशक्कत के बाद आग पर काबू किया आग लगने का कारण अभी सामने नहीं आ पाया है. आग लगते ही सभी करमचारी दुकान से बाहर आ गए थे.